Okay, hey all right and welcome to all in today's newspaper analysis. Daily के बेसिस पे हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं, हर एक न्यूज़ को हाईलाइटेड वे में आपको एक्सप्लेन करते हैं, प्लस उसके फ्री में नोट्स हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। फ्री नोट्स कहाँ से मिलेंगे हम वीडियो में बता देंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन और हर एक नोट्स को हम शेयर भी करेंगे फ्री में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन। सबसे पहली जो न्यूज़ आती है, भारत ने अभी एक नोटिस सेंड किया है पाकिस्तान की सरकार को कि आप क्या कीजिए, 1960 में जो हम दोनों ने मिलके इंडस वाटर ट्रीटी की थी उसमें हम कुछ सुधार चाहते हैं। ओके ठीक है, तो सुधार दो चीज़ों में ये मांग रहे हैं भारत वाले। क्यों? क्योंकि जो सुधार करने हैं वो जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में ही करने हैं। यहाँ पर दो डिस्प्यूट हैं। सबसे पहली जो नदी है हमारी किशन गंगा, जो कि जम्मू एंड कश्मीर रीजन से फ्लो करती है। दूसरा रेटल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये भी जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में है और जो कि रीज़न आप सबको पता है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भी है कुछ रीज़न। अब सिंपल सी बात है, भारत ने पाकिस्तान सरकार को एक नोटिस भेजा, बोला गया कि इसमें क्या करना है, चेंजेस करने हैं। ये ट्रीटी है 62 साल पुरानी, ठीक है, ये ट्रीटी है 62 साल पुरानी, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये ट्रीटी हुई थी। अब देखिए, मैं सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूँ ट्रीटी कौन से वर्ष हुई। IWT इसको बोला जाता है, ये हुई थी 1960 में, ठीक है, और इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ट्रीटी हुई थी। अभी मैं इसमें ये भी बताऊंगा कि मध्यस्थता किसने की, क्यों ये इम्पोर्टेंट हो जाती है, राइट। तो अब इस मुद्दे को समझना है। सबसे पहले इंडस वाटर ट्रीटी में नाम से लग रहा है ना इंडस, इंडस जान लीजिए सबसे पहले कितनी नदियां होती हैं। देखिए इंडस में जनरली कौन कौन सी नदियां हैं और उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं जो पूरे इंडस वाटर सिस्टम को बनाती हैं, जिसमें है एक रावी नदी, बियास नदी, सतलज नदी, झेलम नदी और चेनाब नदी। कुछ जो नदियां हैं जो एब्सोल्यूट भारत के कंट्रोल में हैं, ये पूछा जा सकता है इंडस वाटर ट्रीटी के बेसिस में कौन कौन सी नदियां भारत के कंट्रोल में हैं, तो रावी, सतलज और ब्यास जो हैं वो जो नदियां हैं वो पूरे भारत के कंट्रोल में हैं। और सिमिलरली जो वेस्टर्न रिवर हैं इंडस, झेलम और चेनाब, वो पाकिस्तान के कंट्रोल में हैं। बट जो ये वेस्टर्न रिवर में है, ट्रीटी में ये कहा गया है कि भारत उसका यूज़ कर सकता है डोमेस्टिक यूज़ का, नॉन कंजम्पेटिव यूज़ का, कृषि के लिए कर सकता है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर सब्जेक्ट के लिए कर सकता है। बट बहुत बार जब इंडिया हाइड्रो प्रोजेक्ट चलाता है तो उसमें क्लेम कौन कर देता है, पाकिस्तान कर देता है। तो इश्यू अभी दो चीज़ों का मैंने बताया, किशन गंगा और रेटल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का। भारत चाहता है कि इसका अच्छे से यूज़ हम कर पाएँ, उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं मिल रही है। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं IWT के नोट्स और ये कहाँ मिलेंगे आप लोगों को फ्री में। दूसरा हम देख लेते हैं कि IWT के बारे में और कौन सी जानकारी है जो न्यूज़पेपर में नहीं दी गई है और हम इसको करेंगे। देखो, भारत ये चाहता है कि जो पूरी ट्रीटी है उसका आर्टिकल अनुच्छेद 12 का क्लॉज 3 उसको चेंज करना चाहता है, जिसमें जो डील करता है ट्रीटी के फाइनल प्रोविज़न। भारत चाहता है कि फाइनल प्रोविज़न को भारत बदले। साथ ही साथ देखो, इंडस वाटर ट्रीटी एक ऐसी ट्रीटी है, हालांकि हमारे एक्सचेंजेस ट्रेड कुछ भी नहीं होता, फिर भी इंडस वाटर ट्रीटी एक ऐसी ट्रीटी है जो 62 साल से चली आ रही है, राइट। अब देखो आपको ये नोट्स फ्री में कहाँ मिलेंगे। देखो आज के नोट्स हमने इस चैनल में फ्री में पब्लिश कर दिए हैं। ये डेट वाइज होंगे और पेज वाइज होंगे। आपको टेलीग्राम में सिमिलर ऐसा टाइप करना है, पंकज बोहरा ऑफिशियल, तो आप इसे टाइप कर सकते हैं। और इंडस वाटर ट्रीटी के नोट्स, फिर ग्राउंड वाटर का क्राइसिस जो कि UPSC मेंस में आप यूज़ कर सकते हैं। मतलब एक तरह से आप पूरा न्यूज़पेपर पढ़ेंगे और डेली के बेसिस पर प्रीलिम्स और मेंस के नोट्स आपको फ्री में मिल जाएंगे। बट बात यहाँ पर ये आती है कि बहुत सारे बच्चों को टेस्ट सीरीज जो NCERT initial में पढ़ रहे हैं, NCERT की टेस्ट सीरीज प्लस NCERT के क्रिस्प नोट्स बनाने में दिक्कत है, प्लस दूसरे नोट्स बनाने में दिक्कत है, तो 499 रुपीज़ का प्लान वो हमसे ले सकते हैं। लेना बहुत सिंपल रहता है, आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल कर लेनी है और आगे की डिटेल पूछ लेनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। ये है 28 जनवरी के हिंदू पेज के फ्री नोट्स, राइट। तो इंडस वाटर ट्रीटी मैंने कुछ तो आपको बता दिया कि इसमें रिवर झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज है। जो ये ट्रीटी दोनों देशों के बीच में साइन हुई थी 1960 में। जो तीन रिवर हैं जिसमें रावी, सतलज, ब्यास हैं जो कि ईस्टर्न रिवर हैं, वो भारत पूरी तरह एक्सक्लूसिव यूज़ करेगा, उसमें पाकिस्तान हाथ भी नहीं लगा सकता। सोचो, रावी, सतलज और ब्यास जो ईस्टर्न रिवर हैं। बाकी जो वेस्टर्न रिवर्स हैं इंडस, झेलम, चेनाब, इसमें वर एलोकेटेड टू पाकिस्तान कुछ चीज़ों के लिए, एक्सेप्ट भारत डोमेस्टिक चीज़ के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, नॉन कंजर्वेटिव के लिए यूज़ कर सकता है। भारत को ये ट्रीटी में प्रोवाइड किया गया है। इसके साथ साथ भारत को ये भी अधिकार है कि हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बना सकता है, ऐसे प्रोजेक्ट चला सकता है, पर बार बार पाकिस्तान क्या करता है, उसमें चैलेंज करता है। अब भारत ये चाहता है, और एक और चीज़ याद रखना, कौन सी ऐसी बॉडी थी जिसने इंडस वाटर ट्रीटी को क्या किया था, हेल्प की थी, वर्ल्ड बैंक की मध्यस्थता इसमें हुई थी। तो I think अब आपको इंडस वाटर ट्रीटी आ चुकी होगी, 1960 का है। अभी वो आर्टिकल बार में चेंज करना चाहते हैं, राइट। तो पहले पेज की न्यूज़ हमने पूरा डिटेल में जान ली, क्या इशू है, किशन गंगा कहाँ बहती है, रेटल हाइड्रो प्रोजेक्ट से दिक्कत है, हालांकि ट्रीटी में लिखा हुआ है बट वो चाहते हैं कि जो फाइनल प्रोविज़न है वो चेंज हो। राहुल गांधी जी कश्मीर में अपनी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि सिक्योरिटी कम है इसलिए मुझे बुलेट प्रूफ जैकेट चाहिए, हमारे काम की नहीं है। म्युनिसिपैलिटी के इलेक्शन में आम आदमी सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट के पास गई कि यार इलेक्शन इतनी देरी से क्यों रहे हैं, right. BBC film reaches DU Ambedkar university से कुछ मतलब आपको नहीं है, राइट। हम ये वाला नहीं पढ़ेंगे। अडानी के शेयर गिरे, go first find for living, ये मन की जो बात है और परीक्षा पर चर्चा की बात है। पीएम मोदी ने बोला तमिल इंडिया की नहीं वर्ल्ड की ओल्डेस्ट लैंग्वेज है, हमें इसमें प्राउड होना चाहिए। और मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि इस वक्त भारत देश में कितनी क्लासिकल भाषाएं हैं, कितनी क्लासिकल लैंग्वेज है, आपको टोटल नंबर बताने हैं। आपके ऑप्शन हैं 6, 7, 8, 9 और नेक्स्ट ऑप्शन है नन ऑफ the above. आपको अपना आंसर लिखना है, साथ में उनके बारे में भी लिखना है। चलिए बात करते हैं पेज नंबर 2 की। देखो बीबीसी फिल्म में कंट्रोवर्सी चली, ये वाली आपको नहीं करनी, जो डॉक्यूमेंट्री चल रही थी उसके बारे में बहुत बार कर लिया, आम आदमी पार्टी से रिलेटेड है। ये देखिए LG dismiss, election municipality के इलेक्शन देर हो रहे हैं, ठीक है। माइनर गर्ल्स ऑनलाइन स्टॉक कर रहे हैं तो पुलिस चेक कर रही है, ये सब चीज़ें चलती आ रही हैं। तीसरे पेज में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड है। आप लोगों को मैं बता दूं, इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 324 के अंदर आता है और इसका जो 61st constitutional amendment act है उसने 21 साल थी पहले हमारी वोट करने की, उसको 18 साल कर दिया है, ठीक है। 61st constitutional amendment act. आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन है कि 61वां संवैधानिक संशोधन किस वर्ष आया था। आपके ऑप्शन है 1987, 1988, 1989 या नन ऑफ these, ठीक है। ये वो संवैधानिक संशोधन है जब वोटर्स की एज 21 साल से 18 साल कर दी कि आप वोट डालेंगे, ठीक है। ये आपको नहीं करना, ये आपको नहीं करना, आपको बाईजूस शर्ट पे ये ख़रीद लेना आप लोग, ठीक है, ट्राउज़र और जीन्स। और मजाक कर रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। 5 held for killing 22 year old, ये आपको नहीं करना, ये आपको नहीं करना। हरियाणा फार्मर बीइंग, आप लोगों में डायरेक्टली बता दे रहा हूँ जब किसी न्यूज़पेपर में क्या चीज़ें नहीं करनी तभी, नहीं तो मैं सिर्फ न्यूज़ दिखाता। आप लोगों को ये भी स्किल आनी चाहिए कि अगर न्यूज़पेपर आप खुद से पढ़ें तो कौन सी न्यूज़ को इग्नोर मारना है भाई, कौन सी न्यूज़ को पढ़ना है। Oscar nomination court allow actor Jacqueline to travel abroad, कुछ भी बात नहीं करना। यहाँ पर समाजवादी पार्टी के फाउंडर मुलायम सिंह यादव को पद्म विभूषण मिला, तो यहाँ पर बीएसपी बहुजन समाज पार्टी में ये बोलते हैं कि हमारी जो लीडर हैं कंशी राम, उनको भी क्या मिलना चाहिए, पद्म विभूषण मिलना चाहिए। तो ऐसे पॉलिटिकल एजेंडा चलते रहते हैं, आपको अपने एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी, राइट। देखो पेज नंबर 5, मैं लगातार आप लोगों को पेजेस वाइज डिस्कशन कराते आ रहा हूँ, ठीक है। Veteran actor Jamuna passes away, ये एक तेलुगु एक्टर हैं। फेक मार्कशीट रैकेट बस्टेड, जो भी बच्चा जिस राज्य से देख रहा है अपने राज्य की न्यूज़ देख सकता है, तभी मैं इसको पूरा पढ़ाते हुए आया हूँ। चलिए बात करते हैं इसकी। एशिया का वाटर बर्ड सेंसस कराया गया 2023 में। इसके अनुसार केरला के तिरुवनंतपुरम ज़िले में जो पक्षियों की संख्या है 65% बढ़ी है। आप लोगों को कुछ वेटलैंड याद कर लेने हैं केरला के, जिसे जैसे पंजनचिरा वेटलैंड, ये है अतिंगल के पास, और यहाँ पर थ्रेट्स फेस किए जा रहे हैं जो एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ हैं, यानी कि मानव द्वारा निर्मित जो एक्टिविटीज़ हैं उनसे थ्रेट हो रहा है। साथ ही साथ एक अच्छी बात क्या है, अच्छी बात यह है कि अक्कुलम वेटलैंड में भी बर्ड काउंट बढ़ा है, बट बहुत सारे जो लोग हैं वेजिटेबल कल्टीवेशन के लिए, पैडी कल्टीवेशन के लिए नॉइज़ पॉल्यूशन हो रहा है, इस वजह से भी बर्ड को खतरा देखने को मिल रहा है, राइट। तो आपको ये याद रखना है, पजनसीरा वेटलैंड, अपने बेसिस पर इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं आज के एडिटोरियल की। सबसे पहला एडिटोरियल अबाउट द्रौपदी मुर्मू जी के बारे में बताया है। इस बार का जो रिपब्लिक डे है वो 74th Republic day मनाया गया, और सबसे बड़ी बात है कि पूरे देश में पहली ट्राइबल महिला हैं जिन्होंने इतनी बड़ी पोस्ट को में बैठी हैं, 15वीं वो राष्ट्रपति हैं। आपको बताना है कि वो किस ट्राइब से बिलोंग करती हैं। कल भी मैंने ये बताया था, आपके ऑप्शन हैं, पहला संथल, दूसरा ओरांव, तीसरा थारू या नन ऑफ these. Answer आपका है संथल ट्राइब से हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी बिलोंग करती हैं। तो उन्होंने वीमेन एम्पावरमेंट में, वीकर सेक्शन में पूरी बात की गई। दूसरा, रिपब्लिक क्यों बनाते हैं उस पर बात की गई। हमारी डेमोक्रेसी कितनी अच्छी तरह इस्टेब्लिश है, मिस मुर्मू ने उस पर भी बात की। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बोला कि as new ambition inspire the country, some foundational principle must remain the timeless codes for survival and success. Miss Murmu address reiterated those while celebrating India success in various field. बहुत सारे लोगों को इन्होंने बताया भी जो बहुत सारे अलग अलग फील्ड में सक्सेस हो रहे हैं, राइट। सर्वोदय, आत्मनिर्भर भारत की इन्होंने बात की अपनी स्पीच में। बट मेन चीज़ ये संथल ट्राइब से हैं, झारखंड की ये गवर्नर भी रही और उड़ीसा से बिलोंग करती हैं। कौन से राज्य से बिलोंग करती हैं? उड़ीसा से। देखिए अभी डेवोस और न्यू दिल्ली में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सेशन चल रहे हैं। उसमें ये बोला गया कि भारत जो है 10 ट्रिलियन इकोनॉमी की ओर अग्रसर है। साथ ही साथ चेयरमैन जो टाटा सन्स के हैं उन्होंने भी बोला कि तीन थिंग्स इंपॉर्टेंट है, growth, growth, growth. Davos World Economic Forum का सेशन जहाँ पर हो रहा है डेवोस में, इवन जो अपने फील्ड में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत सारे बिजनेसमैन पार्टिसिपेट करते हैं, इन्वायरमेंटलिस्ट पार्टिसिपेट करते हैं और अपने विचारों को रखते हैं। इवन सरकार के मेंबर भी यहाँ पर प्रेजेंट रहते हैं। बहुत सारी चीज़ें हुई यहाँ पर। जॉब्स के बारे में बोला गया कि भारत में कुछ ऐसी इनफॉर्मल सेक्टर जेब हैं, जॉब्स हैं जो हार्डली लोगों को पे करती हैं और उनका टाइम तो वही रहता है, सुबह 5 बजे उनको आना पड़ता है, रात के 10 बजे 11 बजे जाओ, ठीक है। मतलब अगर 24 घंटा है, 24 घंटे में से अगर कोई बंदा 7 घंटा सोता है, बचे हुए 13-14 घंटे लोगों से काम कराया जा रहा है। साथ ही साथ दूसरा पॉइंट ये बोला गया कि एग्रीकल्चर सेक्टर को इम्प्रूव करना चाहिए कैपिटल इंटेंसिव मेथड से। कैपिटल इंटेंसिव मेथड्स क्या होती हैं? कैपिटल इंटेंसिव मेथड्स ऐसी मेथड्स होती हैं जिसमें हल्का सा कैपिटल लगानी पड़ती है। मतलब दिल्ली को लगा दूं क्या? नहीं, कैपिटल मतलब यहाँ पर यह है कि कुछ पैसा इन्वेस्ट करने पर जो कृषि है वो बदल सकती है। साथ ही साथ इन्होंने मैन्युफैक्चर पर भी ध्यान देने को बोला। ASHA workers, women empowerment, women तेज़ी से पार्टिसिपेट कर रही हैं, ये भी इस पूरे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सेशन में देखने को मिला। बट आज का जो मेंस का क्वेश्चन है जो आप सब लोगों को अटेम्प्ट करना है, साथ ही साथ मैं अपने पॉइंट्स आप लोगों को जब भी ग्राउंड वाटर लेवल पर कोई भी डिस्कशन आता है तो मैं आपको वो बताना चाहूँगा।
बात देखिए, ये पूरा आर्टिकल लिखा गया है मिस्टर सुबोध यादव जी द्वारा और ये जॉइंट सेक्रेटरी हैं water resources river development Ganga rejuvenation, जो कि जल शक्ति मिनिस्ट्री के अंदर आता है। एक बहुत बड़ी बात है कि डिपार्टमेंट के लोग, जिस डिपार्टमेंट में वो हैं उसी के लोग एक the Hindu में एक आर्टिकल लिखते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं, जो कि बहुत एक अच्छी बात भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि इन्होंने कहा कि पूरे विश्व की जनता में 18% जो जनसंख्या है वो भारत की है और जो जगह है पूरे विश्व की उसमें से 2.4 जगह भारत की है। ठीक हो गया। और भारत कंज्यूम करता है 4% टोटल वाटर रिसोर्सेज पूरे वर्ल्ड के, मतलब 18, 2.4 और 4। बट सबसे बड़ा वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आती है कि इंडिया में ग्राउंड वाटर के यूज़र बहुत ज़्यादा हैं। ग्राउंड वाटर आपको कहाँ से मिलता है? जैसे नलों से जो पानी निकलता है ना, वो ग्राउंड वाटर से ही निकलता है। मतलब ज़मीन के अंदर से जो भी पानी आता है उसे ग्राउंड वाटर कहते हैं। भारत की अगर अनोखा फैक्ट बताऊं, भारत में खेती के लिए बात करूं या पानी पीने के लिए बात करूं, ग्रामीण क्षेत्र में बात करूं या शहरी क्षेत्र में बात करूं, जो ज़मीन के नीचे का पानी है यानी कि ग्राउंड वाटर है, उसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। इवन सोचो कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है, यूनाइटेड नेशन के वर्ल्ड वाटर डे 2022 की खुद की थीम थी ground water making the invisible visible. समझ में आ रहा कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले हम एडिटोरियल के कुछ नोट्स करेंगे, then अपने नोट्स करेंगे, ठीक है। तो ग्राउंड वाटर को बचाने के लिए पीएम मोदी ने कुछ किया क्या? यस, आंसर है उन्होंने जल शक्ति मिनिस्ट्री एक मंत्रालय बना दिया। सबसे पहले मंत्रालय हुआ करता था water resources river development Ganga regeneration alonging the drinking water and sanitation. मतलब सोचो एक ही मिनिस्ट्री, अलग अलग मिनिस्ट्री के अंदर अलग अलग डिपार्टमेंट होते थे। जैसे एक मिनिस्ट्री होती थी मंत्रालय, ये बहुत बड़ा मंत्रालय था, इसका नाम चेंज करके जल शक्ति मंत्रालय कर दिया और अंदर की फॉर्मेशन चेंज कर दी, जो कि स्पेशल फोकस करेंगे उस पर जो ज़्यादा खतरे में है, जैसे ग्राउंड वाटर, राइट। साथ ही साथ भारत सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी ग्राउंड वाटर को बदलने के लिए बहुत सारे यूज़फुल जो हैं स्कीम्स भी लाई गई, जिसमें कि Atal Bhujal Yojana is one of the major scheme for the protection of ground water exploitation. दूसरा है national project on aquifer management, Atal Bhujal Yojana 2019 में आई थी, राइट। और NAQUIM ये क्या है? ये है national project on aquifer management. Aquifer वही होते हैं ज़मीन के अंदर जो वाटर लेवल मैनेजमेंट होता है, वही सब सरफेस लेवल को जो मैनेज करता है वो NAQM करता है। तो अगर सिर्फ दो चीज़ें लिखनी पड़ती हैं, अगर मेंस में भी आप लिख रहे हो ना, तो आपको डेट लिखने की ज़रूरत नहीं है। ग्राउंड वाटर से कभी भी आया तो आपको लिखना है government of India already started the Atal Bhujal Yojana and national project on aquifer management for the protection of ground water और for the reservation of ground water. मैं कुछ नेगेटिव जो पॉइंट हैं वो भी आपको मेंशन करवा देता हूँ, बट उससे पहले इंडिया का ground water resource estimation system भी डेवलप हो चुका है। कुछ नेगेटिव पॉइंट जो आप चैलेंज में लिख सकते हैं, आप कह सकते हैं कि ग्राउंड वाटर में 3% रिडक्शन हुआ है ओवर एक्सप्लॉयटेड में और 4% इंक्रीज हुआ है safe category unit as compare to 2017। ठीक है, हालांकि नेगेटिव पॉइंट यही थे कि ज़्यादा ग्राउंड वाटर का ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, बट हाल ही में अगर आप रिपोर्ट देखेंगे तो धीरे धीरे हम इन चीज़ों पर फोकस भी कर रहे हैं through the Jal Atal Bhujal mission, right. और लास्ट में कम्युनिटीज़ have to participate और देखना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा इन चीज़ों को। नाउ आज है ग्राउंड ज़ीरो यानी कि सैटरडे है, तो आज ये चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी, मैं आपको बता देता हूँ नोट्स। चलिए, ground water crisis GS paper 2 government की पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन में ये पूछा जाएगा। Issues arising out of design implementation of policies. सबसे पहले this crisis is also reflected in NITI Aayog composite water management index CWMI। 21 Indian cities में दिल्ली, चेन्नई, बेंगलुरु जैसी इसमें नीति आयोग ने एक इंडेक्स निकाला जिसके हिसाब से जो इंडिया के वाटर रिसोर्सेज हैं 70% वो कंटामिनेटेड हैं। इंडिया वर्ल्ड लार्जेस्ट यूज़र है ग्राउंड वाटर का और 60% से ज़्यादा इरिगेशन के रिसोर्सेज। देखो जो जो फैक्ट मैं बोल रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा डिटेल फैक्ट हैं जो आपको पूछे जाएंगे। तो भारत वर्ल्ड का लार्जेस्ट ग्राउंड वाटर का यूज़र है। भारत में 60% से ज़्यादा जो सिंचाई होती है वो ग्राउंड वाटर से होती है। ओवर एक्सट्रैक्शन किया जा रहा है ग्राउंड वाटर का, जो कि एक नॉन रिन्यूएबल है, यानी कि तुरंत ग्राउंड वाटर आज खर्च कर दिया मतलब वो हज़ारों साल लेगा बनने में दोबारा। नियरली 2/3 जो नेट सोन एरिया है वो रेन फेड है, मतलब जब बारिश आएगी तभी हमारा कुछ हो पाएगा। यानी कि ग्राउंड वाटर का अगर हम इतनी तेज़ी से एक्सप्लॉयटेशन करेंगे तो एग्रीकल्चर भी हमारा ख़त्म हो जाएगा। United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, जिसे आप यूनेस्को कहते हैं, और वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इंडिया लार्जेस्ट एक्सट्रैक्टर है ग्राउंड वाटर का। जो भूजल है सपोज, उसका सबसे ज़्यादा यूज़ कौन कर रहा है? इंडिया। तो भारत ने एक वर्ल्ड बैंक फंडेड अटल भूजल योजना भी चलाया, जो कि एक अच्छी बात है। मैं इसको पहले पूरा बता देता हूँ ये क्या है। ये 25 दिसंबर 2019 को लॉन्च हुआ था। ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर काम करता है। अर्लियर कौन सा है पता ही है। ये भारत सरकार और वर्ल्ड बैंक की 50-50% साझेदारी पर ये योजना चलाई जा रही है। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अटल भूजल योजना देखो डेट तो नहीं पूछी जाएगी, बहुत मुश्किल से, वैसे 2019 में है, 25 दिसंबर 2019, बट जो स्टेट पीसीएस के लिए या छोटे एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनसे डेट भी पूछ ली जाती है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर काम कर रहा है। इसका पूरा मेजर यही है कि जो ग्राउंड वाटर का ओवर एक्सप्लॉयटेशन है उसको ख़त्म करना। Now next news करते हैं पेज नंबर 8 की। IWT वाला हमने कर लिया है। RBI से भी अब क्या कर रही है, जो अदानी के शेयर्स हैं उन पर चेक कर रही है कि आगे बढ़े हैं या नहीं बढ़े हैं, राइट। Now next जो न्यूज़ है आपकी, टेक your own decision, आपको ये नहीं करना। उमर अब्दुल्ला ने ज्वाइन किया राहुल गांधी को कश्मीर में, आपको ये भी डिस्कस नहीं करना है। 14 यूपी के मेयर ने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया कि उनका जो टेन्योर है वो बढ़ाना चाहिए, आपको ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है। पेज नंबर 9 देखो, किसी उड़ीसा के सीएम, फॉर्मर सीएम जो गमंग हैं और एक्स लेजिस्लेचर है, उन्होंने बीआरएस को ज्वाइन कर लिया है। ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, इसको डिस्कस नहीं करना। BJP leader meets to select candidate for Tripura election, आपको ये कुछ डिस्कस नहीं करना है। जो सिर्फ याद रखो, जो भी हाईलाइटेड न्यूज़ है मैंने सिर्फ उनको ही हाईलाइट किया है जो कि एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। पेज नंबर 10 में आते हैं। देखो चीता प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है जिसमें 12 बड़ी कैट्स को लाया जाएगा साउथ अफ्रीका से, कूनो नेशनल पार्क जो कि मध्य प्रदेश में है। इससे पहले भी 8 चीताओं को यहाँ पर लाया गया नामीबिया से, ठीक है, मिस्टर मोदी के जन्मदिन पर। तो अभी एक और प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है जिसमें बोला जा रहा है कि साउथ अफ्रीका से 12 बड़े कैट्स को यानी कि चीता को लाया जाएगा, राइट। अभी कल की एक न्यूज़ में क्या मेंशन था नाउ, तो इसमें आपको क्या क्या याद रखना है। कूनो नेशनल पार्क जो कि है कहाँ का है, मध्य प्रदेश का है, और साथ ही साउथ अफ्रीका से 12 नए चीता लाए जा रहे हैं और इनकी डिलीवरी अगले 8 से 10 सालों में की जाएगी। कल का मैंने कहा न्यूज़ कौन सी है, कल की न्यूज़ ये है कि जो कूनो नेशनल पार्क में 8 चीता लाए गए थे नामीबिया से, उनमें किडनी और लीवर इन्फेक्शन जारी है, ठीक है, और आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Bangladesh hill tribe seek support against their extermination, उनको भगाया जा रहा है, बहुत सारी चीज़ें। तो मिस्टर मोदी से इन्होंने डील की है कि हाँ हमको बचाइए। चलिए वर्ल्ड के बारे में बात करते हैं। West Bank as over Israeli raids rocket attack, Israel और वेस्ट बैंक गाजा पट्टी आप सबको पता है, यहाँ पर ये अटैक चलते रहते हैं, जैसे रशिया यूक्रेन चल रहे थे। Zelensky says indifference kills along with hatred. Tough new election criteria in Myanmar.
यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ये बोला जा रहा था कि जहाँ पर म्यांमार में पार्टियों से क्या बोला गया कि आपके जो मेंबर हैं, पहले 1000 क्राइटेरिया थी, अब 1 लाख होने चाहिए, कि जो भी इलेक्शन में उठेगा उसके 1 लाख की मेंबर्स होने चाहिए, ठीक है। At least 1 lakh members up from earlier 1000, पहले 1000 का टारगेट था, अब यहाँ पर ये कर दिया है, ठीक है। तो आपको ये नहीं करना। Home minister to quit after SC says he is not a Nepalese citizen, right. तो बात यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट, जो नेपाल की सुप्रीम कोर्ट है उससे रिलेटेड है। उसने यहाँ पर ये बोला कि जो नेपाल के होम मिनिस्टर हैं और नेपाल के जो सब प्राइम मिनिस्टर हैं वो नेपाली सिटीजन नहीं है, कहीं ना कहीं उन्होंने अमेरिका की नागरिकता ली हुई है एलिजली। तो नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि फर्दर उनको अपनी पोस्ट से रिज़ाइन करना पड़ेगा। यहाँ पर लॉयर भी ऐसा बोल रहे हैं। सेबी ने बोला कि अदानी ग्रुप के जो ट्रांजैक्शन है हम चेक करते हैं, कहीं फर्जीवाड़ा तो नहीं हो रहा। ऑलरेडी इन पर एक हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट भी इन्वेस्टिगेट कर रही है। तो सेबी कौन होती है जो अडानी ग्रुप के ट्रांजैक्शन को चेक करेगी, वो हम डिस्कस करते हैं। बट उससे पहले मेकिंग अननेसेसरी वो स्पोर्ट्स सेक्शन कुछ नहीं है, वीकेंड स्पोर्ट्स कुछ नहीं है जो आपको करना है। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, ठीक है, इतना ही करेंगे। ये देखिए यहाँ पर कुछ 72nd junior national basketball champion में जो बेंगलुरु में हुई थी, ये भी डायरेक्ट पूछा जाता है बहुत सारे स्टेट पीसीएस कि इस बार बास्केटबॉल चैंपियन कहाँ हुई थी, बंगलुरु में होती, 72वीं। यूपी और Tamil Nadu emerge the boys and girls champion respectively. UP के जो बॉयज़ हैं वो जीते और तमिलनाडु की गर्ल्स जीती, राइट। तो मैंने बोला अडानी के उस पर क्या कर रहे हैं, बार बार चेक कर रहे हैं। तो ऐसे भी एक स्टैच्यूटरी बॉडी है जो 12 अप्रैल 1992 को बनी थी, इसका एक्ट है 1992। The basis function of security and exchange board लोगों के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। वीडियो यहाँ तक देख लिए तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजिए, क्योंकि ये हम फ्री में नोट्स दे रहे हैं। बाकी आप हमारे पेड नोट्स भी ले सकते हैं जिसमें सभी सब्जेक्ट के नोट्स, टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं। आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.